Hello friends, आज मैं आपके साथ जो प्लान शेयर करने जा रहा हूँ, इसका जो Plot Area रहेगा 36 feet in width into 50 feet in length. ये रहा हमारा प्लॉट का साइज, ठीक है। तो इसमें मैंने एक 4 BHK वाला house plan ड्रॉ किया हूँ, जहाँ पर चार ठो Bedroom है जो साउथ फेस का रहेगा। मतलब हमारा जो प्लॉट है ये साउथ की तरफ फेस है, ठीक है, दक्षिणमुखी प्लॉट है। ओके, तो ये जो प्लॉट का पीछे की तरफ रहेगा ये नॉर्थ की दिशा, मतलब हमारा मकान का पीछे की तरफ, आगे की तरफ होगा साउथ, राइट साइड में रहेगा ईस्ट की दिशा और लेफ्ट साइड रहेगा वेस्ट की दिशा, ठीक है। और ये प्लॉट जो है इसका डायमेंशन इधर आगे और पीछे की तरफ रहेगा 36 फीट चौड़ाई में और लंबाई में रहेगा 50 फीट, ठीक है। ये हो गया हमारा प्लॉट का साइज, ठीक है। ये जो हमारा यहाँ से, यहाँ से इधर ये जो लाइन है यहाँ तक कि 50 फीट है, ये हो गया। तो यहाँ पे जो प्लॉट है इधर, इधर और इधर तीनों तरफ पड़ोसी का मकान है। तो मैंने इधर ईस्ट की दिशा में 2.5 फीट का स्पेस छोड़ा हूँ लेंथ में पूरा, ताकि हमारा घर को प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। ऐसे ही मैंने पीछे की तरफ नॉर्थ की साइड में भी 2.5 फीट का स्पेस छोड़ा हूँ ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। और आगे की तरफ यहाँ पे जो स्पेस मिलेगा ये 1.5 फीट का रहेगा और यहाँ पे रहेगा 2.5 फीट, 2 फीट 6 इंच, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी प्लान बना लिया हूँ, जहाँ पर 1 2 3 4, चार ठो Bedroom है, ठीक है, और एक Car Parking है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो प्लान बनाया हूँ, ये जो प्लान है ये ओनर के लिए है और इधर ये जो प्लान है ये हमारा रेंट के लिए है, ठीक है। तो पहला जो है हमारा ओनर के लिए हाउस है 2 BHK वाला और एक रेंट के लिए 2 BHK वाला हाउस है। दोनों मैंने रखा हूँ ये हमारा subscriber का रिक्वायरमेंट के बेस करके। ओके, तो पहले मैं वॉल फिलिंग कर लेता हूँ, इसके बाद ये प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊँगा, ठीक है। तो ये जो मैंने ब्लू कलर किया ये हमारा 9 इंच का दीवार रहेगा। तो इसे मैंने सारे 9 इंच का दीवार को पहले कलर कर दूंगा। ओके, तो ये जितना दीवार भी मैंने कलर करते जा रहा हूँ ये सारे के सारे 9 इंच का दीवार रहेगा। आप यहाँ पे 5 इंच का दीवार भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने 9 इंच का दीवार ही रखा हूँ, ठीक है। तो ये भी हमारा 9 इंच का दीवार है और इधर ये वाला मैंने 9 इंच का रखा हूँ। ओके, और इस तरफ ये रहेगा हमारा 9 इंच का दीवार। तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने प्लान बनाया हूँ ये एक प्रपोजल प्लान है।
एक subscriber का रिक्वायरमेंट को बेस करके बनाया हूँ, जिसने अपना Plot Area के साथ साथ अपना जो रिक्वायरमेंट था, जो एक rental house बनाना है और एक खुद के लिए बनाना है, जिसे मेरे मेरे को बोला गया था, मैंने उसी के हिसाब से पूरा प्लान किया हूँ कि एक टू बी एच के वाला रेंट में हो सके और एक टू बी एच के वाला खुद के लिए हो सके। इसके साथ साथ पार्किंग भी होगा और प्रॉपर वेंटिलेशन, मतलब अच्छा से आपको जैसे वेंटिलेशन हो पाएगा, इसी के लिए मैंने ट्राई किया हूँ पूरा। ठीक है, तो प्लान को आप एंड तक देखिए, आपको डिटेल्स में पता चल जाएगा। और ये रहेगा हमारा जो पार्टीशन वाल है, ये मैंने पाँच इंच का रखा हूँ, ये पार्टीशन वाल ही मैंने पाँच इंच का रखा हूँ। ओके, जो rental house में। और इधर ये वाला पाँच इंच का दीवार है, तो जो रेड कलर करते जाऊँगा जितना, ये पाँच इंच का दीवार रहेगा। आप यहाँ पे दे सकते हैं दीवार, नहीं तो नहीं भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे भी आपको दीवार ज़रूरत तो देंगे, नहीं तो नहीं। और आगे ये हल्का सा थोड़ा एक्सटेंड कर लेंगे यहाँ को। और ये रहा हमारा पाँच इंच का दीवार, जहाँ पे मैंने Common टॉयलेट bathroom रखा हूँ। ये आपका वॉल रहेगा, ठीक है, पाँच इंच का वॉल। और यहाँ से आपका बाउंड्री शुरू होगा। ये हमारा रहेगा बाउंड्री, पाँच इंच का चारों तरफ हमारा जितना एरिया है, हमारा जितना प्लॉट है, उसी हिसाब से हम लोग बाउंड्री लगाएंगे यहाँ पाँच इंच का। ठीक है, हो गया। और यहाँ पे छोड़ा था मैंने एक, ये वाला भी हमारा पाँच इंच का रहेगा। ठीक है, इसके बाद ग्रीन कलर जो करूँगा, ये हमारा विंडोज और वेंटिलेटर है। ठीक है, देखते जाइए। देखिए मैंने हर रूम को वेंटिलेशन प्रोवाइड करने के लिए ट्राई किया हूँ पूरा। और यहाँ पे भी एक विंडो छोड़ना था, मैंने भूल गया। ठीक है, यहाँ पे एक विंडो रहेगा। तो फिर डोर्स बना लेते हैं। ठीक है, थोड़ा पेशेंस के साथ देखिए, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, दस मिनट का वीडियो है, लेकिन प्लान के बारे में आपको डिटेल्स में पता चलेगा यहाँ से। और आप एंड तक नहीं देखोगे तो आपको डिटेल्स में पता नहीं चलेगा। आप लोग जो क्वेश्चन पूछते हैं ना, आप जब वीडियो को एंड तक देखेगा ना, आपको क्वेश्चन पूछने के लिए कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने डिटेल्स बताता हूँ वीडियो में, हर एक वीडियो में। ठीक है, हो गया, डोर्स प्रोवाइड कर दिया मैंने। तो ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। ये जो हमारा प्लॉट का आगे की तरफ रहेगा ये एंट्रेंस। ठीक है, तो पहले मैं ओनर के लिए जो घर बनाया हूँ, प्लान बनाया हूँ, वो मैंने आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पे मेन गेट रहेगा, दस फीट का गेट रहेगा। ठीक है, मेन गेट है हमारा बड़ा सा जो रहता है। अंदर आएंगे तो आपको एक Car Parking मिलेगा। ठीक है, ये हमारा Car Parking एरिया।
ठीक है। इसका जो चौड़ाई रहेगा ये दस फीट चार इंच का रहेगा और लंबाई रहेगा सोलह फीट का। तो इतनी जगह पे आपको एक कार भी पार्किंग हो जाएगा और एक दो ठो बाइक भी आराम से पार्किंग हो पाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे फिर एक वो एक चार फीट का गेट रहेगा, छोटा सा गेट, आप चाहे तो डोर्स भी लगा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सीढ़ी के नीचे से हम सीधे जाएंगे तो ये आपको रहेगा खुला एरिया, ओपन रहेगा ये आपका, ठीक है। ओपन रहेगा तो वेंटिलेशन प्रॉपर हो पाएगा हमारा जो हॉल को, ठीक है। तो यहाँ पे ये रहा हमारा Common toilet cum bathroom, Vastu के हिसाब से बनाया हूँ, ठीक है। इसका चौड़ाई रहेगा चार फीट चार इंच और लंबाई रहेगा आठ फीट। और ये रहा हमारा मेन डोर, घर को जाएंगे तो एक हॉल, बड़ा सा हॉल है, इसका चौड़ाई रहेगा दस फीट और जो लंबाई रहेगा ये है सोलह फीट छः इंच का, sixteen feet six inch, okay. इसके बाद ये जो हम सीधे देखेंगे, ये जो छोटा सा रूम है ये हमारा रह गया Kitchen, इसका चौड़ाई रहेगा सात फीट, ओके, और लंबाई रहेगा दस फीट। और बगल में ये हमारा Bedroom, ओके, जिसका डिस्टेंस है ये लंबाई में दस फीट और चौड़ाई में भी दस फीट, दस बाय दस का Bedroom. और यहाँ पे मैंने भी डोर रखना भूल गया था, एक छोटा सा डोर रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक हम प्रो-, Puja room प्रोवाइड किए हैं। इसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा छः फीट, चार बाय छः का Puja room. और ये रहा हमारा सेकेंड Bedroom, ठीक है, जिसका चौड़ाई रहेगा दस फीट वही और लंबाई रहेगा ग्यारह फीट नौ इंच, थोड़ा बड़ा है उसमें, डेढ़ फीट दो फीट का बड़ा है। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपका ओनर के लिए दो बी एच के वाला प्लान, ठीक है। इसके बाद आपको मैं जो rent house वो दिखाऊंगा। तो ये रहेगा हमारा मेन डोर rent house के लिए, ओके। तो आगे की मैंने ढाई फीट का स्पेस छोड़ा है यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आप बाइक भी पार्किंग हो पाएगा एक गाड़ी। और ये रहा पहला हमारा एक हॉल, जिसका चौड़ाई रहेगा नौ फीट नौ इंच और लंबाई रहेगा ये डिस्टेंस तेरह फीट छः इंच का, साढ़े तेरह फीट का, ओके। और ये हमारा Common toilet cum bathroom, जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा दस फीट, बड़ा सा है। फिर ये रहा हमारा Bedroom, ये भी रहेगा दस बाय दस का बेडरूम है, इधर भी दस है और इधर भी दस फीट है। फिर हम लेफ़्ट की तरफ़ मूव करेंगे तो ये छोटा सा रूम मैंने Puja room रखा हूँ, जिसका चौड़ाई रहेगा तीन फीट पाँच इंच और लंबाई रहेगा चार फीट का, छोटा सा है, ठीक है। और ये रहा हमारा सेकेंड बेडरूम, बेडरूम टू, जिसका चौड़ाई रहेगा दस फीट और लंबाई रहेगा दस फीट दस इंच, ओके। और इसके आमने सामने ये रहा हमारा Kitchen, इसका चौड़ाई रहेगा छः फीट और लंबाई रहेगा आठ फीट, ओके। यहाँ पे हमारा विंडो छोड़ा गया है क्योंकि ये जो सीढ़ी है ये अपना पूरा ओपन रहेगा, खुला रहेगा, यहाँ से हमको वेंटिलेशन हो पाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और ये वीडियो देखने के बाद मेरा ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। Okay, thank you.